बांग्लादेश के दिग्गज ऑलराउंडर साकिब अल हसन ने एक बार फिर अपनी हरकतों की वजह से क्रिकेट जैसे जेंटलमैन गेम की छवि खराब करने का काम किया है। Dhaka Premier League में खेले गए मैच के दौरान साकिब अल हसन ने गुस्से में स्टंप उखाड़ दिया और एम्पायर को भी डराने की कोशिश की। वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसके बाद उन्हें माफी मांगनी पड़ गई। शकीब अल हसन ने फेसबुक पर एक लंबा चौड़े पोस्ट में माफी मांगी। साकिब अल हसन ने पोस्ट में लिखा, प्रिय प्रशंसकों एवं शुभचिंतकों, आज के मेरे व्यवहार से आहत होने वाले सभी से मैं क्षमा याचना करता हूं। मेरे जैसे क्रिकेटर से ये वांछनीय नहीं है। कभी कभी माहौल मैदान पर गर्म होता है। ऐसी गलती के लिए सभी दलों, अधिकारियों, टूर्नामेंट से संबंधित अधिकारियों, आयोजन समिति से माफी। मुझे उम्मीद है कि मैं भविष्य में ऐसा किसी तरह का काम नहीं करूंगा। सभी के लिए प्यार। दरअसल आपको बता दें कि मैच के दौरान मुशफ़िकुर रहमान को आउट नहीं दिए जाने पर साकिब अल हसन इतने नाराज हो गए कि उन्होंने बीच मैदान पर अपना आपा खो दिया। साकिब अल हसन ने गुस्से में एम्पायर की ओर दौड़े कि जैसे वो उन्हें मारने जा रहे हैं। इसके बाद तेजी से विकेट पर लात मारी और एम्पायर को डराने की कोशिश भी की। साकिब अल हसन यही नहीं रुके, इसके अगले ही ओवर में एक बार फिर वो एम्पायर की ओर गुस्से में बढ़े और विकेट को निकाल कर फेंक दिया। साकिबुल को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उनका मानसिक संतुलन पूरी तरह हिल चुका है। हालांकि उसके बाद इस मैच को सस्पेंड कर दिया गया। अब देखने वाली बात यह होगी कि इस बर्ताव के लिए साकिबुल के खिलाफ बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड और Dhaka Premier League के ऑर्गेनाइजर क्या एक्शन लेते हैं। स्पोर्ट्स डेस्क, khel varta।